Hello everyone, my name is Trivesh and you watching my YouTube channel. आज के इस वीडियो में भी मैं बहुत ही यूज़फुल स्ट्रक्चर्स और सेंटेंसेस लेकर आया हूँ। एक interviews से हैं तो बहुत ही मतलब एक तो आप बोल सकते हैं कि थोड़ा सा एडवांस लेवल के हैं, ठीक है। सो जो सेंटेंसेस होंगे वो बहुत ही यूज़फुल होने वाले हैं, तो आप बहुत ध्यान से देखिएगा और एक एक चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि छोटी छोटी सी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद आप ध्यान से ना सुनो तो इग्नोर कर दोगे, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप छोटी छोटी चीज़ों को पकड़ो। कोई नोट पैड नोटबुक आप लेकर बैठिए ताकि वो चीज़ें आप नोट कर सकें और अपनी बातों में यूज़ कर सकें। देखिए, पहला हमारे पास सेंटेंस है, जब आप न्यूयॉर्क में नहीं थी तो आपने कौन सा खाना मिस किया। इसके अंदर दो सेंटेंसेस हैं। पहला है जब आप न्यूयॉर्क में नहीं थी, ये सेंटेंस है आपका सिंपल पास्ट का। दूसरा है आपने कौन सा खाना मिस किया, ठीक है, ये है आपका पास्ट इंडेफिनिट, समझ रहे हो। तो जो यहाँ पर सेंटेंस है पहला, जब आप न्यूयॉर्क में नहीं थी, देखिए जब के लिए और कब के लिए दोनों का, दोनों में वैन का यूज़ करते हैं। यहाँ पर बात चल रही है जब की, तो वैन का यूज़ हुआ जब के लिए, वैन, इसको वैन को लगा के साइड में रख दो। सेंटेंस बचा आप न्यूयॉर्क में नहीं थी, ये सेंटेंस है आपका पास्ट का सिंपल सेंटेंस। फॉर्मूला क्या होगा, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड not और क्या नहीं था, ठीक है। सो आप न्यूयॉर्क में नहीं थी, किसकी बात करें, आपकी, you, main word लगता है वॉज और वर, यू के साथ लगेगा वर, you were, उसके साथ आया not, you were not. अब आप कहाँ नहीं थी या फिर क्या नहीं थी, आप न्यूयॉर्क में नहीं थे। सो इन न्यूयॉर्क, सिंपल है। So you were not in New York, आप न्यूयॉर्क में नहीं थी। पूरा सेंटेंस क्या बना, जब आप न्यूयॉर्क में नहीं थी, when you were not in New York, तो आपने कौन सा खाना मिस किया। अब इस तो के लिए मैं चाहूँ तो then लगा सकता हूँ, ठीक है, तब वाला सेंस लेकर चलेगा, क्योंकि यहाँ पर तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है। अगर चाहो तो यहाँ पर then का यूज़ कर सकते हो। आपने कौन सा खाना मिस किया, अब ये कौन सा के लिए मैं चाहूँ तो विच का भी यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि खाने में जो चीज़ें हैं ना वो शायद ऐसा हो सकता है कि न्यूयॉर्क में जो चीज़ें हैं वो बहुत ही मतलब काउंटेबल हों, सो विच का भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर मैं एक चॉइस की बात करूँ तो हाँ बहुत सारी खाने चाहिए तो वॉट का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब दूसरी चीज़ आती है कौन सा, जो, ये जो चीज़ आती है, ठीक है, इनके लिए हम विच, वॉट इनका ही यूज़ करते हैं, ठीक है। जिस चीज़ को मैंने मिस किया इसके लिए भी मैं विच या वॉट का यूज़ कर सकता हूँ, या फिर आपने किस चीज़ को मिस, मिस किया इस चीज़ के लिए भी मैं किस और जिस दोनों के लिए मैं विच और वॉट का यूज़ कर सकता हूँ। तो कौन सा, जौन सा, वही वाला सेंस बनता है। सो आपने क्या खाना मिस किया इस तरीके से, ठीक है, कौन सा खाना। सो इस कौन सा, अब ये है मेरा क्वेश्चन वर्ड, तो इसके लिए मैं वॉट या विच का यूज़ कर सकता हूँ, समझ रहे हैं। तो फॉर्मूला क्या बनेगा मेरा, फॉर्मूला मेरा यही बनेगा, सबसे पहले आएगा क्वेश्चन वर्ड, ठीक है, question word, main word, doer और एक्शन, ठीक है, ये सेंटेंस का फॉर्मूला बनेगा। यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट का। क्वेश्चन वर्ड क्या है, क्वेश्चन वर्ड है कौन सा खाना, सिर्फ कौन सा नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन वर्ड है कौन सा खाना, सो विच फूड या what food, ठीक है। फिर आएगा मेन वर्ड did, फिर आएगा डूअर you, फिर आएगा एक्शन। एक्शन क्या है? मिस करना, सो मिस, कि what food did you miss. ये हो गया मेरा एक ग्रामेटिकली करेक्ट सवाल। यहाँ पर जो बोला गया है सेंटेंस, ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है, लेकिन बिल्कुल एक्सेप्टेबल मिस्टेक है स्पोकन के अंदर, ठीक है, कि what food you missed. अब इन्होंने क्या किया, what food did you miss की जगह जो डिड है वो इन्होंने जो हमारा एक्शन है उसमें छुपा दिया और उसकी सेकेंड फॉर्म बना दी, ठीक है, कि what food you missed. ये बोलने में सही है, कैजुअल एक अप्रोच में सही है, लेकिन आप इसको फॉर्मल बातों में, मेल में, किसी और सीनियर से कुछ बात कर रहे हैं, कोई आर्टिकल लिख रहे हैं, कुछ मैसेज कर रहे हैं, वहाँ पर आप इन चीज़ों को इग्नोर कीजिएगा, ये स्पोकन के तौर पे सही है, ठीक है, वरना कायदे में बनना चाहिए था what food did you miss, इस तरह से बनना चाहिए था। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, जब आप न्यूयॉर्क में नहीं थी तो आपने कौन सा खाना मिस किया, when you are not in New York what food you miss. चाहो तो इसको आप उल्टा भी बना सकते हो, what food you missed when you are not in New York, इस तरीके से ये बन सकता है। ये कह रही न्यूयॉर्क के बारे में मेरे पसंदीदा चीज़ है इसका खाना या फिर यहाँ का खाना, एक ही सेंस लेकर चलेगा। सो जो पहला है न्यूयॉर्क के बारे में मेरी पसंदीदा चीज़ है, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है आपका जो सवाल, मतलब ये जो, अ, सेंटेंस बना, ये सेंटेंस है आपका सिंपल प्रेजेंट, ठीक है। इसके अंदर कुछ एक्शन तो नहीं है, तो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, सिंपल फॉर्मूला लगेगा। किसकी बात कर रहे हैं, न्यूयॉर्क के बारे में मेरी पसंदीदा चीज़, ये पूरा है जिसके हम बात कर रहे हैं। सो my favourite thing, मेरी पसंदीदा चीज़ अबाउट न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क के बारे में, ठीक है, या फिर about New York my favourite thing, इस तरह से भी आप लिख सकते हो। फिर आया मेन वर्ड is, कि वो है, क्या है, इसका खाना या फिर यहाँ का खाना, सो इट्स फूड, ठीक है, या फिर द फूड फ्रॉम हेयर, ठीक है, इसका खाना। तो ये दोनों सेंस में आप जो एंड वाली टर्म है इसको बना सकते हो। सो जो मेरा फॉर्मूला लगा वो वही लगा है कि किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और क्या है। सो न्यूयॉर्क के बारे में मेरी पसंदीदा चीज़ की बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड लगा, फिर वो क्या है, तो यहाँ का खाना वो एंड में आया, ठीक है। So my favourite thing about New York या फिर about New York my favourite thing is its food, ठीक है। आज भी मैं आज सुबह मियामी से उतरी, ठीक है, मियामी एक जगह है। सो आज भी मैं आज सुबह मियामी से उतरी। सो आज भी, अब ये जो हिंदी में जिस चीज़ के बाद भी आए ना, इंग्लिश में इवन आप उससे पहले लगा दो, इवन टुडे, ठीक है, इवन टुडे यार आज भी। जैसे कि ये चीज़ बहुत यूज़फुल है, जैसे अगर मैं बोलूँ कि मैं आज भी अपनी वीडियोस रात को ही बनाता हूँ, so even today I make my videos in night, इस तरह से। सो आज भी, इवन टुडे, मैं आज सुबह मियामी से उतरी, ठीक है, मैं आज सुबह मियामी से उतरी। तो आज सुबह के लिए आप टुडे मॉर्निंग लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंने बताया हुआ है, ठीक है, आप टुडे, येस्टरडे और टुमारो, इनकी जगह हम नेक्स्ट, नेक्स्ट डे, This day या फिर लास्ट डे, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने दिस मॉर्निंग का यूज़ किया आज सुबह के लिए, और जो दिस मॉर्निंग टर्म है ये चाहो तो सेंटेंस से पहले भी लगा सकते हो कि दिस मॉर्निंग और फिर सेंटेंस बना दो, ठीक है। मैं मियामी से उतरी। अब देखो मियामी से उतरी का मतलब क्या है? मियामी कोई प्लेन का नाम नहीं है, कोई गाड़ी का नाम नहीं है, मियामी एक शहर का नाम है। मतलब मैंने वहाँ से लैंड किया, मतलब मैं वहाँ से फ्लाइट से और वहाँ से उतरी, ये उस सेंस में लगा है। सो यहाँ पे जो एक्शन है वो लैंड है, ठीक है, ज़मीन वाला नहीं, हवाई जहाज से आने को भी लैंडिंग, जैसे लैंडिंग गियर बोला है ना, तो लैंड करना बोलते हैं, ठीक। सो ये जो सेंटेंस है ये आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। Doer main word action, doer कौन है? मैं। सो आई, मेन वर्ड लगा डिड, एक्शन है यहाँ पे लैंड। अब लैंड के अंदर डिड छुपा, वो लैंडेड बन गया, ठीक है। I landed from Miami, कि मैं मियामी से उतरी आज सुबह, दिस मॉर्निंग, टुडेज मॉर्निंग, या फिर आप इस दिस मॉर्निंग को शुरू में भी लगा सकते थे कि this morning I landed from Miami, ठीक है। इस तरीके से सेंटेंस बन सकता था। सो, पूरा सेंटेंस मेरा क्या बना, आज भी मैं आज सुबह मियामी से उतरी, even today I landed from Miami this morning. मैंने जो पहला काम किया वो था स्टैंड पर हॉट डॉग खाना, ठीक है। सो मैंने जो पहला काम किया, अभी जो जो वाला सेंस आया ना, तो मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, आप द से शुरू करेंगे, ठीक है। जो पहला काम, द फर्स्ट थिंग, जो लड़का सोफे पे बैठा है, the boy sitting on the sofa, इस तरीके से। सो जो पहला काम, द फर्स्ट थिंग मैंने किया, ठीक है, तो जो पहला काम के लिए मैंने लगाया द फर्स्ट थिंग मैंने किया, ये है मेरा past indefinite sentence. Doer main word action, doer कौन है? मैंने, आई, मेन वर्ड डिड, करना डू, ठीक है, आई डिड डू, डिड छुपा डू में और डू की सेकंड फॉर्म बन गई जो कि डिड ही होती है, ठीक है। So the first thing I did, पहला काम जो मैंने किया। अब जो वाली टर्म के लिए आप अगर चाहो, सो विच, ठीक है, what, that, इनका भी यूज कर सकते हो, मैंने कई बार बताया हुआ है, ठीक है। The first thing which I did, इस तरीके से भी ठीक है। The first thing that I did, ये भी सही है। और चाहो तो तीसरा मैंने बताया कि कुछ मत लगाओ, द फर्स्ट थिंग आई डिड, ये भी सही है। पहला काम, द फर्स्ट थिंग जो मैंने किया, which I did, that I did, I did, the first thing I did, वो था। अब वो था के लिए दैट वॉज भी लगा सकते हो या फिर सिंपल वॉज भी लगा सकते हो कि the first thing I did was, पहले जो थिंग वो थी, मैंने बताया हुआ है वो थी, वो है। ये जो टर्म है एंड में आप was, were, is, are, will be, ये एंड में लगा सकते हो कि वो है, इज, ठीक है, वो था, वॉज, इस तरीके से। So the first thing I did, पहला जो काम मैंने किया वो था, वॉज या फिर दैट वॉज, इस तरीके से। स्टैंड पर हॉट डॉग खाना, ठीक है, ठीक है। The first thing I was, I did was have a, have a hot dog at a stand. अब हैव का मतलब यहाँ पे खाने के तौर पे ही है, ठीक है। कायदे में यहाँ पर इन्होंने जो सेंटेंस बोला वो यही बोला था, मुझे यही लिखना था। ये एक एक्सेप्टेबल ही मिस्टेक मैं मानूँगा, ठीक है। The first thing I did was have a hot dog at a stand. अब यहाँ पर कायदे में हैव की जगह हैविंग आना चाहिए था, नानी ने वाले सेंस के लिए, ठीक है, तो ज़्यादा सही रहता। लेकिन अब मुझे नहीं पता कौन से फ्लो फ्लो में यहाँ पे प्रियंका ने बोल दिया, इसका क्या ग्रामर है मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये बोल देते हैं, ग्रामेटिकली देखने जाओ तो गलत निकलता है। सो यहाँ पर अगर मैं ग्रामेटिकली बात करूँ तो बात ये बनती है, the first thing I did was having a hot dog at a stand, ये होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर इन्होंने हैव सिंपल लिख दिया, हैव अ हॉट डॉग। इसका मतलब जाएगा खाओ, इसका मतलब ये जाएगा कि हॉट डॉग खाओ, ये तो इस तरीके से सेंस जाएगा, लेकिन ये नहीं है, यहाँ पे हैविंग आना चाहिए था। सो मैंने जो पहला काम किया वो था स्टैंड पर हॉट डॉग खाना। The first thing I did was having a hot dog at a stand. सबके साथ, जैसे केचअप, चीज़, ठीक है, विद एवरीथिंग, सबके साथ, इसमें तो कुछ समझाने की जरूरत ही नहीं है। विद एवरीथिंग, सबके साथ, जैसे केचअप, चीज़, जैसे के लिए लाइक का यूज़ करेंगे, लाइक केचअप, चीज़। अब चीज़ की स्पेलिंग गलत है, ध्यान मत देना ज़्यादा, ठीक है। अब ये कह रहा है आपका हमारा मेहमान होना हमेशा मज़ेदार होता है, ठीक है। ये जो सेंटेंस है कि कोई चीज़ जनरली होती है और इसके अंदर कुछ एक्शन नहीं है, सिर्फ एक स्टेट की और एक कंडीशन की बात कर रहा हूँ। सो यहाँ पर ये सेंटेंस भी आपका सिंपल प्रेजेंट की फॉर्म में ही बनेगा। ये बनेगा कैसे? आप ये मानकर चलो कि इट से शुरू कर दो कि ये हमेशा मज़ेदार होता है, ये हमेशा मज़ेदार है। So it is always so fun, या फिर इट इज़ ऑलवेज फन। आप फन का भी यूज़ कर सकते हो। जो ऑलवेज टर्म है फिलहाल इसको इग्नोर करो, हमेशा टर्म को इग्नोर, इग्नोर करो। ये मज़ेदार है, ठीक है। तो ये सेंटेंस इतना सा, ये मज़ेदार है, ये सेंटेंस बना मेरा सिंपल प्रेजेंट का। किसकी बात कर रहा हूँ? मेन वर्ड और वो क्या है, ये की बात कर रहा हूँ, सो इट, मेन वर्ड लगा इज। अब वो क्या है? मज़ेदार। सिर्फ फन का यूज़ करो, बहुत अच्छा लगेगा आपको। बाकी चीज़ों में भी जब सिर्फ फन का यूज़ करोगे ना, मज़ेदार चीज़ के लिए, यार this is, this is so much fun, इसमें तो बहुत मज़ा आता है, इस तरीके से। सो इट इज़ फन या फिर it is so fun, so का मतलब बहुत, ठीक है। So it is so fun, ठीक। अब जो बचा हमेशा, ये चीज़ कहाँ लगेगी? किसकी बात कर रहे हैं? मेन वर्ड और वो क्या है, तो जो और वो क्या है वाली टर्म है उससे पहले, सो सो फन से पहले ऑलवेज लगा दो। It is always so fun, कि ये हमेशा बहुत मज़ेदार होता है। आपको अब किस क्या मज़ेदार होता है, आपको एक मेहमान के तौर पर लेना या फिर आपको हमारा, आपका हमारा मेहमान होना, ठीक है। सो फन फिर टू का जो यूज़ कर दिया, इसलिए यहाँ पे हैव के अंदर आईएनजी नहीं लगाया, वरना नानी ने वाले सेंस के लिए आईएनजी लगता। It is always so fun कि ये, ये बहुत मज़ेदार होता है आपको हमारा मेहमान लेना।
To have you our guest, to हटाओगे हैविंग लग जाएगा। It is always so fun having you our guest, ठीक है। अब यहाँ पे हैव का मतलब है कि आपको लेना, आपको रखना, ठीक है, आपका होना हमारा एक गेस्ट के तौर पे। सो अगर मेरा कुछ है, हैव एक्शन आएगा, यहाँ पे हमारा कुछ है, ठीक है, सो इसलिए हैव आया। हैव you our guest, आपको हमें हमारा मेहमान होना, आपका हमारा मेहमान होना, ये इस तरीके से सेंटेंस बना। अब पूरा सेंटेंस क्या हुआ, आपका हमारा मेहमान होना हमेशा मज़ेदार होता है। So it is always so fun to have you our guest. अगर, अगर आप चाहो इस सेंटेंस को भी आगे पीछे कर सकते हो, to have you our guest is, फिर इट नहीं आएगा, इज ऑलवेज सो फन, या फिर having you our guest is always so fun, कि आपका हमारा, कि किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, कि आपका हमारा मेहमान होना, हैविंग you, ठीक है, हैविंग you our guest, फिर मेन वर्ड आया इज, अब वो क्या है, हम मज़ेदार होता है, इज ऑलवेज सो फन। इस तरीके से भी आप अगर चाहो तो सेंटेंस की फॉर्मेशन कर सकते हो, बिल्कुल ठीक रहेगी। अब यहाँ पे उसने बोला कि आप मेरे पसंदीदा में से एक हैं। ये सेंटेंस मैं वैसे तो कई बार बता चुका हूँ, लेकिन हाँ, हो सकता है कि कोई नया इंसान देख रहा हो, सिर्फ उस इंसान को समझाने के ही लिए मैंने दोबारा लिया है, मतलब दोबारा क्या पता नहीं कौन कितनी बार में लिया हुआ है, ठीक है। तो ये जो जब भी हम इस तरीके का सेंटेंस बोलते हैं, मोस्टली मैंने लोगों को ये बोलते हुए गलत ही सुना है कि वन ऑफ माय फ्रेंड, कि मेरा एक दोस्त। अगर मैं आपको ये बोलूँ कि मेरा एक दोस्त, तो लोग क्या बोल देते हैं वन ऑफ माय फ्रेंड, कि हम तो एक की बात कर रहे हैं, लेकिन नहीं, मेरे दोस्तों में से एक, ये उसका सेंस देता है। So one of my friend नहीं आएगा, वन ऑफ माय फ्रेंड्स आएगा, ठीक है। तो जो फ्रेंड की जो टर्म होगी वो प्लूरल होगी, वन ऑफ माय फ्रेंड्स, इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर बोला कि आप मेरे पसंदीदा में से एक हो, तो ये जो सेंटेंस है बेसिकली ये आपका सिंपल प्रेजेंट का ही सेंटेंस है। एक्शन कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक बताई जा रही है, कंडीशन बताई जा रही है कि आप मेरे पसंदीदा में से एक हो। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, किसकी बात कर रहे हैं, आपकी। सो you, main word लगा आर। अब आप, अब आप क्या हो, मेरे पसंदीदा में से एक। So one of my favourites, ठीक है, जैसे he is one of my good friends, कि वो मेरे अच्छे दोस्तों में से एक है, ठीक है। So you are one of my favourites. So one of का जब हम यूज़ करेंगे ना, तो जो अगली टर्म होगी, मतलब जिसमें से हम बात कर रहे हैं कि one of my co colleagues, one of my friends, ठीक है, तो वहाँ पर जो टर्म होगी प्लूरल ही आएगी कि मेरे दोस्तों में से एक, ठीक है। दोस्त में से एक, वन ऑफ माय फ्रेंड का मतलब क्या हुआ कि मेरे दोस्त में से एक, एक ही तो दोस्त है, तो वहाँ पे वन ऑफ माय फ्रेंड का मतलब ही नहीं, कुछ नहीं बनता, ठीक है। सो आप मेरे पसंदीदा में से एक हैं, you are one of my favourites. अब ये कह रही है मैं यहाँ आकर और आपको सच में देखकर बहुत खुश हूँ।
सच में देखकर का मतलब है कि आपको रियल में देखकर, आपको वाकई में देखकर, ठीक है, आमने सामने देखकर, वो वाला सेंस है यहाँ पे। सो मैं यहाँ आकर आ, और आपको सच में देखकर बहुत खुश हूँ, ठीक है। तो ये सेंटेंस कौन सा है? ये सेंटेंस है आपका सिंपल प्रेजेंट का। इसके अंदर कुछ एक्शन नहीं है, ये सिर्फ अपनी एक स्टेट बता रही है कि मैं खुशी की स्टेट में हूँ। सो किसकी बात कर रहे हैं? मेन वर्ड और वो क्या है। तो मैं खुश हूँ, so I main word am, action, अब यहाँ पे एक्शन तो कुछ है नहीं, अब मैं क्या हूँ, बहुत खुश हूँ। So I am so happy, I am very happy, I am really happy. क्या चीज़ करके? टू बी हेयर, ठीक है, यहाँ होकर, ठीक है, यहाँ होकर, to be here and see you for real. अब यहाँ पर सी से पहले भी टू आना चाहिए था कायदे में, लेकिन उन्होंने टू पहले लगा दिया, सो उसी टर्म के अंदर एंड लगाया हुआ है, इसलिए दोबारा नहीं लगाया, वरना बनना ये चाहिए था कि I am so happy to be here and to see you for real, ठीक है। अब यहाँ पर टू लगाया हुआ है इसलिए I N G नहीं बना, वरना मैंने क्या बताया हुआ है, कोई चीज़ कर कर वाले सेंस आपको देख कर, ठीक है। सो यहाँ पर I N G का भी सेंस बन सकता था कि I am so happy being here and seeing you for real, ठीक है, कि ये चीज़ कर कर, ये चीज़ देख कर, ये चीज़ देखने से, ठीक है, यहाँ होने से मैं बहुत खुश हूँ और तुम्हें सामने से, तुम्हें रियल में देखने से, तो वो वाला नानी ने वाला सेंस चला जाता, तो वहाँ पर I N G भी लग सकता था, लेकिन यहाँ पे टू का यूज़ कर दिया कि यहाँ होकर, ये टिपिकली वो वाला सेंस आ गया, ठीक है। So I am so happy to be here and, uh, see you for real. अब ये कह रहा है पहली मैट्रिक्स मूवी को रिलीज हुए 20 साल से ज़्यादा समय हो गया है, ठीक है, कि 20 साल से ज़्यादा समय हो गया है पहली वाली मैट्रिक्स मूवी, पहली मैट्रिक्स मूवी को रिलीज हुए। अब ये पूरा सेंटेंस जब भी इस तरीके से आ जाए ना कि भाई इस चीज़ को इतना समय हो गया है, ठीक है, सो हम it has been से यूज़ करते हैं और इसमें सिंस, सिंस का यूज़ हो जाता है, ठीक है। 20 साल हो गए हैं, यहाँ पर सन तो दिया ही नहीं है कि कौन से सन में कौ-, कितना, कौ-, 2012, लेकिन तब भी सिंस का यूज़ होगा। और जब भी इस तरह के टर्म आए हम it has been से यूज़ करेंगे। सो it के साथ जो एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है ना, ये इज नहीं है, ये हैज़ है कि it has been, ठीक है, it has been more than 20 years, कि 20 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, it has been more than 20 years. फिर आएगा सिंस, ठीक है, since the first Matrix movie released, कि जब पहली मैट्रिक्स मूवीज रिलीज हुई थी। तो ये जो नेक्स्ट वाला हो गया ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट में जाता है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर मैं बोलूँ कि भाई 2 हफ्ते हो गए मुझे वीडियो अपलोड किए हुए, ठीक है, so it has been 2 weeks since I uploaded any video, इस तरीके से बनेगा, ठीक। सो पहली मैट्रिक्स मूवी को रिलीज हुए 20 साल से ज़्यादा समय हो गया है, हो चुका है, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है ये जो पहला वाला बना है ये बेसिकली आपका बना है प्रेजेंट परफेक्ट में कि हो चुका है, 20 साल से ज़्यादा समय हो चुका है। So it has been more than 20 years, इस तरीके से बना, ठीक है, परफेक्ट वाले एक सेंस के अंदर। So it has been more than 20 years कि 20 साल से ज़्यादा का समय हो चुका है इस फिल्म को रिलीज हुए, since the first Matrix movie released, ठीक है, कि जब पहले मैट्रिक मूवी रिलीज हुई थी उस बात को 20 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। आप एक किशोर स्लैश बच्ची, अब देखो किशोर क्या होता है, इंग्लिश में आपने टर्म सुनी होगी टीनेजर, ठीक है। टीनेजर जो एक एज होती है ना, आप मानकर चलो कि ये जो 12 साल से लेकर 15-16 साल तक के बीच की एज है ना, ये एक टीनेज में आ जाती है, या फिर थोड़ा चलो 18-19 तक की मान लो, तो ये टीन एज में आ जाती है। 18 बिल्कुल वो तो एडल्ट हो जाएगा, ठीक है, उससे छोटी ये 15-16 साल, साल तक की जो एज होगी ना, ये टीन एज के अंदर आ जाती है, बच्चों वाली एक। सो आप एक बच्ची थी या फिर आप एक टीनेजर थी, तो ये जो सेंटेंस है ये आपका सिंपल का पास्ट सेंटेंस है, सिंपल पास्ट वाला, इसके अंदर कुछ एक्शन नहीं है। सो, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या थी, तो आप टीनेजर थी, सो आपकी बात कर रहे हैं you, main word आया वर, अब आप क्या थी, एक teenager, a teenager, you were a teenager, और अब आप इस कमाल की फिल्म का हिस्सा हैं। ये सेंटेंस में भी कोई एक्शन नहीं है, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है ये भी आपका सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है, हिस्सा है, ये हो गया सिंपल प्रेजेंट का। सो, और अब, अब जो और अब वाली टर्म है इसके लिए मैंने लगाया एंड now, लगा के छोड़ दिया। आप इस कमाल की फिल्म का हिस्सा है, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, किसकी बात कर रहे हैं आप, you, main word लगा आर, अब आप क्या है, हिस्सा है इस कमाल की फिल्म का। So part of this incredible movie. Incredible का अगर मैं आपको टिपिकल मतलब बताऊं वो होता है अविश्वसनीय, मतलब जिसमें विश्वास ही ना किया जा सकता, अनबिलीवेबल, वो वाला सेंस, तो कमाल वाला सेंस भी लेकर चलता है, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, आप एक बच्ची थी और अब आप इस कमाल की फिल्म का हिस्सा हैं। You were a teenager and now you are, अब यहाँ पे अ का भी यूज हो सकता है, you are a part of, इस तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन जो बोला गया मैंने तो वही बताया। Now you are part of this incredible movie, तो इस तरीके से भी बोला जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे हम हिंदी में बोलते थे ना कि आप उस कमाल की फिल्म का एक हिस्सा हैं, कायदे में तो मुझे यही बोलना चाहिए था, लेकिन हिंदी में बोल देते कि अब आप उस कमाल की फिल्म का हिस्सा हैं, तो मैंने एक नहीं लगाया। तो ये छोटी छोटी सी जो चीज़ें हैं ना, मैंने इसीलिए बोला है कि हम ग्रामर मतलब ग्रामेटिकली अगर देखने जाएँ तो ग्रामर हमारी हिंदी की भी बहुत गलत होती है जब हम कोई भी बात करते हैं, लेकिन हम इतना ध्यान ही नहीं देते हैं, क्योंकि इंग्लिश एक, इंग्लिश का एक हवा बन चुका है कि हम छोटी छोटी सी चीज़ों में अगर कोई किसी की गलती निकालता है तो वो उसको ये लगेगा कि बहुत कूल, ये बहुत कूल है। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ का कॉन्टेक्स्ट सही है, उसका सेंटेंस की फॉर्मेशन सही है, तो छोटी छोटी सी चीज़ें हर कोई इग्नोर कर देता है, और इग्नोर क्या, नोटिस भी नहीं कर पाते हैं लोग, राइट। नेक्स्ट सेंटेंस, फिल्म से आप क्या परिचित थी, ठीक है। अब देखो इसका जो सेंस है ना, ये परिचित का मतलब है कि एक मतलब, अ, उस फिल्म के बारे में आप क्या जानती थी, क्या क्या चीज़ें थी जो आपके लिए फेमिलियर थी। अब फेमिलियर का मतलब होता है, फेमिलियर का मतलब कि किसी चीज़ के बारे में मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ, ठीक है। अब मान लो कि जैसे कि, अ, मैं एक कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ, तो उस कॉमर्स के स्टूडेंट को अगर देखा जाए तो बायोलॉजी के बारे में तो कुछ नहीं पता होगा। So I am not familiar to this, right. So अगर यहाँ पे फेमिलियरिटी, फेमिलियरिटी का मतलब होता है कि किस उन चीज़ों के अंदर मेरे को कुछ पहचान थी। So what were your familiarities with the movie. तो ये जो सेंटेंस है ये बेसिकली सिंपल सिंपल पास्ट का सेंटेंस है कि फिल्म से आप क्या मतलब क्या क्या चीज़ें थी जिस जो फिल्म में आप जिनसे आप परिचित थी, इस तरीके से सेंटेंस बना, ठीक है। So question word, main word किसकी बात कर रहे हैं और वो क्या थी, इस तरीके से बना। सो क्वेश्चन वर्ड क्या, व्हाट, मेन वर्ड वर, ठीक है। यहाँ पे किसकी बात करें, आप परिचित थी, सो योर, ठीक है, योर फेमिलियरिटीज, कि व्हाट वर योर फेमिलियरिटीज, कि आपकी फेमिलियरिटी क्या थी, आप किन किन चीज़ों से फेमिलियर थी, क्या क्या चीज़ें थी जिनके जिनकी आपको पहचान थी, जिनसे आप परिचित थी, विद द मूवी, इस मूवी की, फिल्म मतलब फिल्म की। सो फिल्म से आप क्या परिचित थी, what were your familiarities with the movie, इस तरीके से बना। अब ये कह रहे हैं इस दुनिया में ज़्यादातर लोगों की तरह, ये सेंटेंस पूरा नहीं है, अभी आगे पूरा होगा। सो, इस दुनिया में ज़्यादातर लोगों की तरह, अब यहाँ पे की तरह के लिए मैंने बताया हुआ है, या तो आप एस का यूज़ करो, ए एस, या फिर आप लाइक का यूज़ करो। तो यहाँ लाइक का यूज़ कर दिया, like the like most of the people in this world, ठीक है, दुनिया के ज़्यादातर लोगों की तरह, like most of the people in this world, मैंने इस फिल्म को अपने दोस्तों के साथ थिएटर में देखा। सेंटेंस कौन सा है? सेंटेंस है आपका पास्ट का indefinite. So doer main word action, doer कौन है? मैंने, I, main word did, action क्या है? वॉच, डिड छुपा वॉच में और कोई चेंज नहीं आया, सॉरी सेकंड फॉर्म बन गई, ठीक है। सो डिड छुपा वॉच में, जब भी डिड छुपेगा तो सेकंड फॉर्म बन जाती है उसकी। सो डिड वॉच में लगा, वॉच्ड बन गया। I वॉच्ड, मैंने देखी, दिस फिल्म, इस फिल्म को, आई वॉच दिस फिल्म, मैंने ये फिल्म देखी, इन थिएटर, थिएटर में विद माई फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। So I watch this film in theatre with my friends, मैंने इस फिल्म को अपने दोस्तों के साथ थिएटर में देखा। मुझे बहुत काला पहनना याद है। अब ये जो सेंटेंस लिया है इसका मैं आपको सेंस बताता हूँ मैंने क्यों लिया है। ये नानी ने वाले सेंस के लिए लिया हुआ है, ठीक है। पहला जो है मुझे याद है, ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का, ठीक है, मुझे याद है। So doer main word action, यहाँ पे याद रखना, याद रहना एक एक्शन ही है। So I do remember, doer main word action, do छुपा हुआ है रिमेंबर के अंदर और कोई चेंज नहीं है। I remember, मुझे याद है क्या, काला पहनना, ठीक है, बहुत काला पहनना। सो, नानी ने वाले सेंस के लिए वेयर के अंदर I N G आया, wearing a lot of black. अब इसका सेंस क्या है मैं बताता हूँ। जो पहले मैट्रिक्स मूवी आई थी उस पूरी मैट्रिक्स मूवी में लोगों ने जो थे वो कपड़े काले पहने हुए थे, पूरी मूवी में ही लोगों ने कपड़े काले पहने हुए थे, इसलिए यहाँ पे सेंटेंस आया कि मुझे याद है बहुत, मुझे बहुत काला पहनना याद है, I remember wearing a lot of black.
ठीक है, ये सेंटेंस इस तरीके से बना। और आगे इसमें एक और सेंटेंस था, अब मुझे नहीं पता कि क्यों वो ऐड नहीं हुआ है, ठीक है। I remember losing my smile for a while, ये एक सेंटेंस था मुझे बहुत अच्छे से याद है क्योंकि मैंने इस जब ये वीडियो बना रहा था तब मैंने वो सेंटेंस देखा था। तो इसी सेंटेंस के आगे था एक sentence, I remember losing my smile for a while, कि मुझे याद है अपनी मुस्कुराहट खो देना कुछ समय के लिए, ठीक है। तो ये भी इसी तरीके से बना। सो अब यहाँ पर इसका क्या सेंस है, क्योंकि इस पूरी मूवी में लोगों ने काले कपड़े पहन रखे थे और ज़्यादा मतलब पूरी मूवी में कोई मुस्कुराया ही नहीं, बिल्कुल सीरियस सीरियस में गई है मूवी ये, ठीक है। तो ये एक सेंस था इसके पीछे का, तो मुझे लगा वो सेंटेंस भी इसमें एडेड होगा लेकिन नहीं था। सो आई होप वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.